दोस्तों, हमारे YouTube channel success GuruMantra में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज से मैं आपके सामने एक नई सीरीज लेकर आ रही हूँ। इसमें मैं आ, पुराने प्रश्न पत्रों के एक एक प्रश्न को आपके सामने व्याख्या सहित प्रस्तुत करूँगी, ताकि उससे या उससे आगे आने वाले कोई भी प्रश्न आपके गलत ना हो। और क्योंकि ये वीडियो बहुत छोटे-छोटे होंगे तो आपको देखने में भी दिक्कत नहीं होगी और आपके बहुत सारे प्रश्न आसानी से तैयार हो जाएँगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं आगे भी इस तरह के वीडियोस आपके लिए लेकर आ सकूं। तो आज का जो हमारा प्रश्न है वो है, अपभ्रंश के जो नमूने हमें पद्यों में मिलते हैं वे उस काव्य भाषा के हैं जो अपने पुरानेपन के कारण बोली तथा भाषा से कुछ अलग बहुत दिनों तक आदिकाल के अंत क्या उसके कुछ दिनों पीछे तक पोथियों में चलती रह, चलती रही। अब यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है उपर्युक्त कथन किसका है, तो पहले मैं आपको इसका सही उत्तर बता देती हूँ। ये कथन है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का। और अब मैं आपको बताऊँगी कि ये कथन उन्होंने क्यों कहा और, और अपभ्रंश के बारे में उन्होंने क्या-क्या कहा, तब ताकि इससे जो भी कूट के प्रश्न या किसी भी तरह के प्रश्न आए आपके गलत ना हो और आपके मस्तिष्क में ये अच्छी तरह से स्थापित हो जाए। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी कहते हैं कि जब से प्राकृत बोलचाल की भाषा न रह गई तभी से अपभ्रंश साहित्य का आविर्भाव समझना चाहिए। मतलब जब से प्राकृत भाषा बोलचाल की भाषा ना रह के साहित्य के भाषा के रूप में स्थापित हो गई थी तभी से अपभ्रंश भाषा का आविर्भाव समझा जाना चाहिए। पहले जैसे गाथा और गाहा कहने पर प्राकृत का बोध होता था, वैसे ही पीछे दोहा या दूहा कहने से अपभ्रंश या लोक प्रचलित काव्य भाषा का बोध होने लगा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी कहते हैं कि पहले जैसे गाथा या गाहा शब्द से प्राकृत शब्द का बोध, प्राकृत भाषा का बोध होता था, उसी तरह से दोहा या दोहा कहने से अपभ्रंश या लोक प्रचलित जो उस समय लोक में प्रचलित काव्य भाषा था उसका बोध होने लगा। इस पुरानी प्रचलित काव्य भाषा में नीति, श्रृंगार, वीर आदि की कविताएँ तो चली ही आती थीं। जैन और बौद्ध धर्माचार्य अपने मतों की रक्षा और प्रचार के लिए भी इसमें उपदेश आदि की रचना करते थे। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी कह रहे हैं कि इस काव्य भाषा में नीति, श्रृंगार, वीर आदि की कविताएँ तो चली ही आ रही थी, साथ में जो जैन और बौद्ध धर्माचार्य भी थे उन्होंने भी अपने प्रचार की भाषा के रूप में इसका प्रयोग किया था।
प्राकृत से बिगड़कर जो रूप बोलचाल की भाषा ने ग्रहण किया, वह भी आगे चलकर कुछ पुराना पड़ गया और काव्य रचना के लिए रूढ़ हो गया। आपको सभी को पता है कि भाषा अपने सरल सरल रूप की तरफ़ प्रवाहित होती है, हमेशा भाषा सरल होती चली जाती है और जो उसका सरल रूप होता है वो लोक व्यवहार में होता है और जो पहले का रूप होता है वो साहित्य के रूप में स्थापित हो जाता है। इसी तरह से जब प्राकृत भाषा का जो बिगड़ कर बोलचाल का रूप था वो भी धीरे से कुछ पुराना पड़ गया और उसे उसमें भी काव्य रचनाएँ होने लगी और वह भी काव्य रचना के लिए रूढ़ हो गया। अपभ्रंश नाम उसी समय से चला, क्योंकि वो प्राकृत का अपभ्रंश रूप था, बिगड़ा हुआ रूप था, तो इसलिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी कह रहे हैं कि अपभ्रंश नाम भी उसी समय से चला। जब तक भाषा बोलचाल में थी तब तक वह भाषा या देश भाषा ही कहलाती रही। जब वह भी साहित्य की भाषा हो गई तब उसके लिए अपभ्रंश शब्द का व्यवहार होने लगा। रामचंद्र शुक्ल जी कह रहे हैं कि जब तक भाषा सिर्फ़ बोलचाल में प्रयुक्त होती थी तब तक उसको भाषा या देश भाषा ही कहा गया, तब तक वह देश भाषा ही कहलाती रही। लेकिन वह जब साहित्य की भाषा हो गई तब उसके लिए अपभ्रंश शब्द रूढ़ हो गया। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको रामचंद्र शुक्ल जी के विचार अपभ्रंश भाषा के बारे में अच्छे से समझ आ गए होंगे और ये वीडियो ज़रूर आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और हमारे साथ बने रहिएगा।